हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? आशा करते हैं आप सभी अच्छे होंगे। फ्रेंड्स, हम भगवान की पूजा करते हैं। भगवान को हम पूजा में पत्ते, फूल पत्ती, बहुत सारी चीज़ें होती हैं जो समर्पित करते हैं और हमें उनका नहीं पता होता कि उनको पूजा में किस तरह से यूज़ करनी चाहिए और पूजा करने के बाद में हम उनका क्या करना चाहिए। तो फ्रेंड्स, आज मैं आपकी इस वीडियो में यही बताने वाली हूँ कि पूजा पाठ में जो चीज़ें हम यूज़ करते हैं उनका हम क्या करना चाहिए। भगवान की पूजा करते समय हम उन्हें प्रसाद और फूल समर्पित करते हैं। अक्सर भगवान पर चढ़ाए हुए फूलों को लोग ऐसे ही फेंक देते हैं, जो धार्मिक दृष्टि से सही नहीं होता है। पूजा के दौरान जो आप भगवान को फूल पत्ती समर्पित करते हैं, उन्हें फेंकना नहीं चाहिए। ऐसा करने के लिए हिंदू धर्म में मना किया गया है। पूजा के दौरान किए जाने वाली आवश्यकता के अनुसार सामग्री को बहुत ही ज़्यादा पवित्र माना जाता है। ऐसे में भगवान की मूर्ति पर चढ़ाने वाले फूलों को भी पवित्र माना जाता है। अक्सर हम देखते हैं कि पूजा की वस्तुओं को लोग नदी में प्रवाहित करते हैं। ऐसा करना पर्यावरण की दृष्टि से सही नहीं माना जाता है। अगर आप रोज़ाना भगवान की पूजा करते हैं और उनको फूल समर्पित करते हैं तो उन्हें इकट्ठा करने के बाद खाद बनाया जा सकता है। इस तरह से भगवान का निरादर भी नहीं होगा और फूल मिट्टी में मिल जाएँगे। भगवान पर चढ़ाए गए गुलाब या गेंदे के फूलों को प्रसाद के रूप में ग्रहण किया जा सकता है। यह सेहत के लिए भी काफ़ी ज़्यादा फ़ायदेमंद होते हैं। भगवान पर चढ़ाए हुए फूलों को लाल कपड़े में लपेटकर अगर आप तिजोरी में रखते हैं तो ऐसा करने से भगवान विष्णु और माँ लक्ष्मी की बहुत ज़्यादा कृपा बनती है। वह हमेशा आप पर प्रसन्न रहते हैं। फूलों को आप घर के गमले या पेड़ पर चढ़ा सकते हैं। ऐसा करने से भगवान भी नाराज़ नहीं होंगे और फूलों की मर्यादा भी बनी रहती है। पूजा में चढ़ाए जाने वाले फूलों को आप इस तरह से उपयोग कर सकते हैं। अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और कमेंट करके बताएँ कि आपको हमारी ये वीडियो कैसी लगी।